हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं हट्टक हिंदी चैनल आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि IRCTC में आप एकाउंट कैसे बना सकते लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर दीज दोस्तों IRCTC में अकाउंट बनाने के लिए आपको दो चीजों की जुरुत होगी एक आपका मुबाइल नंबर और दूसरा जीमेल आईडी क्योंकि इन दोनों पर एक OTP आएगा OTP फिल करने के बाद ही हमारा IRCTC में अकाउंट क्रेट होगा अगर दोस्तों आपने कभी एकाउंट क्रेट होगा तो दोस्तों अगर आपको नहीं पता कि आपकी जीमेल आईडी कौन सी है उसके लिए आप उपन कीजिए अपनी प्ले स्टोर प्ले स्टोर उपन करने के बाद जो लेफ्ट साइड में तीन लाइने है वाग लिक करिए वाग लिक करने के बाद यह यहां अमारी जीमेल आईडी लिखी हुई है आप इसे नोट करके रख लिजिए क्योंकि इस पर ओड़ी भी आएगा और वो हमें फिल करना होगा अब मैं यहां सर्च करना है आई यार सी टी सी यह रेल्वे की ओफिशियल एप है आपको इसे डाउनलोड कर लेना है मैंने इसे डाउनलोड कर रख है डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करना है अब यहां ट्रेंट टिकट लिखा है हमें वहाँ क्लिक करना है अब यहां नीचे एक ओप्षन है रेजिस्टर हमें रेजिस्टर पर क्लिक करके पहले रेजिस्टर करना होगा अब यहां हमारा एक page open हो चुका है यहां मैं detail fill करनी होगी सबसे पहले username लिखा है हमें username select करना होगा कोई भी फिर देखना होगा वो available है या नहीं है चलिए हम कोई भी username select कर लेते हैं यह कम से कम 3 अक्षर से लेके 10 अक्षर तक होना चाहिए और इसमें कोई number नहीं होने चाहिए सिरफ इसमें letter ही होने चाहिए हम इसमें fill करके देखते हैं पहले दिल्ली यह देखते हैं कि available है या नी नीचे password पे जाके click करेंगे यह देखे रेड कलर में लिखा आगा है इसका मतलब यह available नहीं है अब इसमें कुछ हम changes करेंगे कुछ capital में लिख देंगे इसको कुछ small letter में अब दिल्ली का i जो है वो capital में लिख देते हैं फिर देखते हैं password पे click करके यह देखिए अब यह green color में है इसका मतलब यह available है अब हम यह password set करना है password 8 अक्षर से लेके पंदराक्षर तक का होना चाहिए और उसमें एक capital word भी होना चाहिए और digit भी होना चाहिए कम से कम एक तो होना चाहिए चलिए password set करते हैं password set करने के बाद हम नीचे करेंगे confirm फिर नीचे लिखेंगे first name middle name, last name, date of birth, gender, mobile number और male ID इसमें fill कर लेंगे detail fill करने के बाद हम करेंगे next अब यहां में बाखी की detail fill करनी होगी nationality पे आप India कर सकते हैं उसके बाद security question है आप कुछ भी choose कर सकते हैं security question से यह होगा कि कल को आप अगर अपना password भूल जाते हैं तो security question से वो आपका जो password है वो recover हो जाएगा आप कोई भी choose करके लिख सकते हैं उसके बाद बागी की detail fill करके next कर देंगे अब हम करेंगे next अब यहां में अपना address fill करना होगा अपना address fill करके उसके बाद करेंगे next अब यहां में अपना username और password लेके login कर लेना है यहां में OTP fill करना होगा जो हमारा mobile number और Gmail ID पर आया है OTP fill करने के बाद हमें verify user पर क्लिक करना है अब करेंगे ok दोबारा fill करेंगे password अब यहां हमें चार अक्षर का एक पिन सेट करने को कह रहे हैं कि हमें दुबारा दुबारा password नहीं डालना होगा जब हम एप को ओपन करेंगे तो चार नमबर का जो पिन होगा हम उससे ही ओपन कर सकते हैं कोई वीपीन सेट कर लेते हैं कि करते confirm फिस सब्मीट भी क्लिक कर देते हैं करेंगे अब यह हमारी एप ओपन हो चुकी है और हमारा रेजिस्ट्रेशन हो चुका है चलिए दोस्तों अब इसे बैक करके दुबारा ओपन करके देखते हैं दुबारा करते हैं ओपन ट्रेंट टिकट पर करेंगे क्लिक अब यह देखिए दोस्तों हमें यहाँ पर पासवर्ड नहीं फिल करना है अब हमारी जो एप है वो पिन से ओपन होगी जो हमने पिन सेट किया था अब इसमें एंटर करते हैं पिन लोगिन करते हैं देखिए हमारी एप ओपन हो चुकी है पासवर्ड की हमें दुबारा तब जुरुत पड़ेगी जब कभी भी हम जो अपनी एप है वो अनिंस्टोल करके दुबारा इंस्टोल करेंगे फिर हमें वो पासवर्ड से ओपन करना होगा तो दोस्तो ऐसे ही हम IRCTC में रिजिस्टर कर सकते हैं और अपने स्मार्टफोन से कहीं की भी रिजर्विशन टिकट जो है वो बुक कर सकते हैं दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए ठैंक यू